मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे आरोह भाग दो पुस्तक से काव्य खंड की अंतिम कविता Firaq Gorakhpuri जी द्वारा रचित रुबाइयाँ और गज़ल। रुबाइयाँ और गज़ल पढ़ने से पहले हम Firaq Gorakhpuri जी का एक संक्षिप्त जीवन परिचय पढ़ लेते हैं। फिराक जी उर्दू फारसी के जाने माने शायर थे। इनका जन्म 28 अगस्त सन 1896 को गोरखपुर में हुआ था। इनका मूल नाम रघुपति सहाय फिराक था। गोरखपुर में जन्म लेने के कारण इन्होंने अपने नाम के अंत में गोरखपुरी शब्द जोड़ा था। इन्होंने रामकृष्ण की कहानियाँ से अपनी शिक्षा की शुरुआत की। बाद में अरबी, फारसी और अंग्रेजी में शिक्षा ग्रहण की। 1917 में ये डिप्टी कलेक्टर के पद पर चयनित हुए, परंतु स्वतंत्रता आंदोलन के कारण इन्होंने 1918 में इस पद को त्याग दिया। आंदोलन में हिस्सा लेने के कारण 1920 में इन्हें डेढ़ वर्ष की जेल भी हुई थी। ये इलाहाबाद विश्वविद्यालय में अंग्रेजी विषय के अध्यापक भी रहे। इन्हें गुले नगमा के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार, ज्ञानपीठ पुरस्कार तथा सोवियत लैंड नेहरू अवार्ड भी मिला था। फिराक जी की महत्वपूर्ण कृतियां हैं गुले नगमा, बज़्म ज़िंदगी रंगे शायरी तथा उर्दू गज़ल गोई। सन 1938 में फिराक जी का देहांत हो गया था। उर्दू शायरी अपने लाक्षणिक प्रयोगों और चुस्त मुहावरेदारों मुहावरेदारी के लिए प्रसिद्ध है और यही चीज़ फिराक जी की शायरी और गज़लों में भी दिखाई देती है। तो चलिए अब हम पढ़ते हैं फिराक जी द्वारा रचित रुबाइयाँ। सर्वप्रथम है, आंगन में लिए चांद के टुकड़े को खड़ी, हाथों पे झुलाती है उसे गोद भरी, रह रह के हवा में जो लोका देती है, गूंज उठती है खिलखिलाते बच्चे की हंसी। फिराक जी की रुबाइयाँ उनकी रचना गुले नगमा से ली गई हैं। यहाँ हम उनकी कुछ रुबाइयाँ पढ़ने जा रहे हैं। रुबाई उर्दू और फारसी का एक छंद या लेखन शैली है। इन रुबाइयों में Hindi का एक घरेलू रूप दिखाई देता है। यहाँ पर फिराक जी द्वारा रचित रुबाइयों में रक्षाबंधन तथा दिवाली के त्योहार का वर्णन मिलता है तथा माँ और बच्चे के बीच में वात्सल्य या प्रेम भरे व्यवहार का भी हमें विवरण मिलता है। तो चलिए हम पढ़ते हैं। पहला, आंगन में लिए चांद के टुकड़े को खड़ी, हाथ पे झुलाती है, हाथों पे झुलाती है उसे गोद भरी, रह रह के हवा में जो लोका देती है, गूंज उठती है खिलखिलाते बच्चे की हंसी। चांद का टुकड़ा जो हमें बहुत प्यारा है, गोद भरी, गोद में भरकर लोका देती है मतलब उछाल देती है। इस रुबाई में कवि ने माँ के स्नेह का वर्णन किया है। यहाँ पर शायर कहते हैं, आंगन में लिए चांद के टुकड़े को खड़ी, हाथों पे झुलाती है उसे गोद भरी। शायर कहते हैं, एक माँ अपने चांद के टुकड़े अर्थात अपने बच्चे को अपने घर के आंगन में लेकर खड़ी है, हाथों पे झुलाती है उसे गोद भरी, और अपनी गोद में उसने बच्चे को लिया है और वही अपने चांद के टुकड़े अपने बच्चे को अपने हाथों में झुलाने लगती है। फिर वो क्या करती है, रह रह के हवा में जो लोका देती है, लोका देना उछालना, बीच बीच में वो अपने बच्चे को हवा में उछालती है। माँ और बच्चे की इस प्रक्रिया में क्या होता है, गूंज उठती है खिलखिलाते बच्चे की हंसी, और बच्चा उसको उछालने से बहुत खुश हो जाता है और उसकी खिलखिलाहट से पूरा वातावरण जो है एक खुशनुमा हो जाता है। उसकी खिलखिलाहट भरी हंसी गूंजने लगती है। घर का आंगन बच्चे की इस खिलखिलाहट से गूंज उठता है। कवि ने चांद का टुकड़ा माँ की गोद में खेल रहे बच्चे को कहा है क्योंकि वो चांद के समान बहुत सुंदर है। बच्चे की हंसी का कारण है माँ द्वारा बच्चे को हवा में उछाले जाना या उसे खुश करने के लिए हवा में उछालना, और जब बच्चा हंसता है तो उसकी हंसी गूंजने लगती है। यहाँ काव्यांश का भाव है, माँ अपने चांद जैसी सुंदर संतान को गोद में लेकर खड़ी है और वह उसे अपने हाथों से उसे उछालती है, हवा में उछालती है और बच्चा जो है खिलखिलाकर हंसने लगता है। तो इस रुबाई का काव्य सौंदर्य है। उर्दू Hindi मिश्रित शब्दावली का प्रयोग किया गया है। दृश्य बिंब है, जैसे आंगन में लिए चांद के टुकड़े को खड़ी, गोद भरी, हाथों पे झुलाती, हवा में लोका देती है और वात्सल्य रस की प्रधानता है। अंतिम पंक्ति में श्रव्य बिंब है बच्चे का खिलखिलाना और चांद का टुकड़ा मुहावरा शब्द का सुंदर प्रयोग है। रह रह में पुनरुक्ति प्रकाश और लोका देना एक देशी भाषा का शब्द है। चलिए अब पढ़ते हैं हम सेकंड। नहला के छलके छलके निर्मल जल से, उलझे हुए गेसुओं में कंघी करके किस प्यार से देखता है बच्चा मुंह को, जब घुटनियों में लेकर पिन्हाती कपड़े। अब यहाँ पर माँ द्वारा बच्चे को नहलाना, कपड़े पहनाना, उसके बालों को सुलझाना, इस प्रक्रिया का वर्णन किया है। छलके छलके मतलब हिलते डुलते, निर्मल का मतलब है स्वच्छ और साफ, गेसुओं कहते हैं बालों को, पिन्हाना मतलब पहनाती, पिन्हाना शब्द जो है एक लोक भाषा का शब्द है। यहाँ पर शायर कहते हैं नहला के छलके छलके निर्मल जल से, कि माँ अपने बच्चे को साफ सुथरे जल से नहलाती है। फिर वो क्या करती है, उलझे हुए गेसुओं में कंघी करके जब उसके बाल नहलाने की प्रक्रिया में उलझ जाते हैं तो वो अपने बच्चे के बालों को क्या करती है, कंघी करती है। और बाल कैसे हैं, जिनमें से पानी छलके छलके हैं, जिनमें से पानी अभी गिर रहा है। और किस प्यार से देखता बच्चा मुंह को, जब घुटनियों में लेके पिन्हाती कपड़े। माँ जब अपने बच्चे के बालों में कंघी करती है, फिर उसे अपने घुटने में लेकर बिठाकर ताकि बच्चा गिर ना जाए, उसे बड़े प्यार से वो कपड़े पहनाती है, तो बच्चा बड़े स्नेह के साथ अपने माँ के मुख को निहारता है। माँ बच्चे को स्वच्छ जल से नहलाती है, पानी के छलकने से बच्चा खुश हो जाता है। और जब माँ उसके उलझे बालों में कंघी करती है, उसे अपने घुटने पर लेटाकर उसके कपड़े बदल, उसको कपड़े पहनाती है, तो वो अपने क्या करता है बच्चा, अपनी माँ को बड़े प्यार से देखने लगता है। तो आ, इसमें क्या है, माँ के स्नेह का स्वाभाविक वर्णन है। उर्दू Hindi भाषा का मिश्रित रूप है। वात्सल्य रस की सहज अभिव्यक्ति है। छलके छलके में पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार, कंघी करके में अनुप्रास अलंकार। जब घुटनियों में लेके पिन्हाती कपड़े, लोक भाषा का प्रयोग है, रुबाई छंद है। नेक्स्ट देखिए, दिवाली की शाम। अब यहाँ पर जो है दिवाली के त्योहार का वर्णन किया है कि दिवाली के अवसर पर किस तरीके से एक तरह से प्रकाश पर्व सा चारों ओर दिखाई देता है। दिवाली की शाम घर पुते और सजे, चीनी के खिलौने जगमगाते लावे, वो रूपमती मुखड़े पे एक नर्म दमक, बच्चे के घरौंदे में जलाती है दिए। इसमें दिवाली के त्योहार का वर्णन है। यहाँ शायर कहते हैं दिवाली की शाम घर पुते और सजे। आज दिवाली की क्या है, शाम है, आज दिवाली का त्योहार है।
और घर पुते और सजे, घरों को रंग रोगन से साफ सुथरा सजाया गया है। और चीनी के खिलौने जगमगाते लावे, घर घर में मिठाइयों के नाम पर चीनी के बने हुए खिलौने हैं और चारों तरफ क्या है? जगमगाते लावे। लावे किसको कहते हैं? कि जो लाए गए हैं, क्या खूबसूरत खिलौने लाए गए हैं। वो रूपमती मुखड़े पे एक नर्म दमक बच्चे के घरौंदे में जलाती है दिए। चीनी के खिलौने, चीनी के बने हुए खिलौने लाए जाते हैं, रोशनी भी की जाती है। माँ के सुंदर मुंह पर एक हल्की सी चमक आ जाती है जब वो अपने बच्चे के छोटे घर में एक दिया जलाती है। घर का दिया, बच्चे का घर कौन सा होता है? एक छोटा सा मंदिर जैसा। और माँ के चेहरे पर एक चमक आ जाती है। दिवाली के अवसर पर लोग घरों को रंग रोगन करते हैं, उसे सजाते हैं, दियों से जगमगाते हैं। जब माँ बच्चे के घर में दिया जलाती है तो उसके मुंह पे एक अलग ही चमक होती है, एक एक खुशी होती है। और माँ बच्चे के जब वो दिया जलाती है, क्योंकि इस कार्य से उसको और बच्चे को बहुत खुशी मिल रही है। विशेष देखिए, रुबाई छंद और भाषा का मिश्रित रूप है, उर्दू मिश्रित तो है ही है, सहज सरल भी है। और आम व्यक्ति के घर में दिवाली के अवसर पर हुई रौनक का यहाँ स्वाभाविक चित्रण है। माँ की ममता का एक सुंदर सा चित्र है, दृश्य बिंब है। कहाँ पर? रंग रोगन से पुते और सजे घर, चीनी के खिलौने जगमगाते, रूपवती मुखड़े पे एक नर्म दमक, घरौंदे में जलाती है दिए यहाँ पर। तो अब देखते हैं अगली पंक्तियां। आंगन में ठुनक रहा जिदियाया है, बालक तो है चांद पे ललचाया है। दर्पण उसे देकर कह रही है माँ, देख आईने में चांद उतर आया है। यहाँ पर बच्चा क्या कर रहा है? आंगन में ठुनक रहा, ठुनकना मचलना या बनावटी रोना रोना। जिदियाया जिद के कारण मचला हुआ। दर्पण शीशे को कहते हैं, आईना भी शीशे को कहते हैं। और यहाँ पर गोरखपुरी जी ने बाल हठ का वर्णन किया है, जिसमें बच्चा माँ से चांद मांग रहा है और वह उसे बहलाने और फुसलाने की कोशिश कर रही है। यहाँ पर हमें सूरदास जी द्वारा रचित कुछ पंक्तियां भी याद आती हैं, जब कृष्ण अपनी माँ से जिद करते हैं, मैया मैं तो चंद्र खिलौना ले हूँ। कुछ ऐसा ही भाव यहाँ दिखाई देता है कि आंगन में ठुनक रहा जिद आया है। यहाँ शायर कहते हैं छोटा बच्चा आंगन में मचल रहा, जिद लगा के बैठा है कि उसे क्या चाहिए? बालक तो है चांद पे ललचाया है कि उसे तो वही चांद चाहिए जो आसमान पर चमक रहा है।
आज उसका मन, बच्चे का मन किस पर आ गया कि भाई उसे तो चमकता हुआ चांद ही चाहिए। और माँ क्या करती है अब उसके बाद? दर्पण उसे देकर कह रही है, माँ देख आईने में चांद उतर आया है। हम्म, उसे शीशा दिखाती है और शीशे में चांद दिखाते कहती है कि देख बेटा, चांद तो तेरे पास तेरे आंगन में उतर आया है। और इस तरह वो शीशे में चांद दिखाकर बच्चे की जिद को पूरा करती है। यहाँ पर शायर ने बाल मनोविज्ञान का एक बहुत सुंदर सहज चित्रण किया है कि बच्चे किसी भी वस्तु पर जिद कर बैठते हैं तथा मचलने लगते हैं और वो जिद करते हैं कि उसे वही चीज चाहिए। और माँ ने भी उस बच्चे को शांत करने के लिए दर्पण में, शीशे में चांद का प्रतिबिंब दिखाकर उसे बहला दिया कि देख तुझे चांद चाहिए, मैंने ये चांद जो है अपने आंगन में ही उतार कर तुझे ला दिया है कि देख आईने में चांद उतर आया है, कि तू जिद मत कर, चांद तो हमारे पास आ गया है। यहाँ पर विशेष में देखिए, उर्दू Hindi, Hindi मिश्रित भाषा है। बच्चे की जिद और माँ द्वारा उसके समाधान की प्रक्रिया का स्वाभाविक वर्णन हुआ है। जिद्याया और हई, ये शब्द का प्रयोग बिल्कुल विशेष है। वात्सल्य रस है, चित्रात्मक शैली है और ठुनक शब्द में बच्चे के बाल मनोविज्ञान का सहज वर्णन है। आईने में चांद उतर आया एक सुंदर सी कल्पना है। आइए अब अंतिम रुबाई देखते हैं। रक्षाबंधन की सुबह रस की पुतली, छाई है घटा गगन में हल्की हल्की, बिजली की तरह चमक रहे लच्छे, भाई के लिए बांधती चमकती राखी। यहाँ पर शायर ने रक्षाबंधन के त्योहार का वर्णन तो किया ही है, साथ साथ उस समय के मौसम और माहौल का भी वर्णन उन्होंने किया है। यहाँ पर रक्षाबंधन पर्व का वर्णन प्रकृति के माध्यम से किया गया है। गोरखपुरी जी कहते हैं कि रक्षाबंधन की सुबह रस की पुतली, रस की पुतली आनंद की सौगात या मीठा बंधन, घटा बादल, लच्छा राखी के चमक चमकदार धागे या चमचमाते धागे। शायर कहते हैं रक्षाबंधन की सुबह आनंद और मिठास की सौगात है। रस की पुतली छाई है घटा गगन में हल्की हल्की, और मौसम कैसा है? यह दिन मीठे बंधन का दिन है, सावन का महीना है। आकाश में काले काले बादलों की हल्की घटाएं छाई हुई हैं। ऐसे में क्या होता है, बिजली की तरह चमक रहे हैं लच्छे। जैसे बादलों में बिजली चमक रही है ना, इस तरह राखी के लच्छों में भी बिजली की एक चमक दिखाई दे रही है। भाई के है बांधती चमकती राखी।
और ऐसे चमकदार मौसम में, सुहावने मौसम में एक बहन अपने भाई की कलाई पर चमकीली राखी बांधती है। रस की पुतली कौन है? राखी बांधने वाली उसकी बहन। उसे यह संज्ञा इसलिए दी गई है क्योंकि उसके मन में अपने भाई के प्रति अत्यधिक स्नेह है। राखी के दिन आकाश में हल्के हल्के बादल छाए हुए हैं, बिजली भी चमक रही है और यहाँ पर राखी में जो चमकदार लच्छे हैं वे बिजली की तरह एक नई आभा, सुंदर आभा बिखेर रहे हैं। विशेष में देखते हैं, उर्दू Hindi मिश्रित भाषा रक्षाबंधन के त्योहार का प्रभावी चित्रण है। हल्की हल्की में पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार है और बिजली की तरह चमक रहे लच्छे में उपमा अलंकार है। प्रसन्न बालिका को रस की पुतली की संज्ञा दी गई है और रुबाई छंद तो है ही। तो ये था Firaq Gorakhpuri जी द्वारा रचित रुबाइयाँ। बच्चों।